Hello guys, welcome to Chemboost again. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं Alkanes and cycloalkanes का लेक्चर नंबर 14, जिसमें हम बेसिकली कंटिन्यू करेंगे methods of synthesis of cycloalkanes को, जिसमें हम dieckmann cyclization और condensation और pyrolysis of calcium and barium salts of carboxylic acids को कवर करने वाले हैं। मैं आपको हाईली रिकमेंड करना चाहूँगा कि अगर आपने इस सीरीज़ के पहले वाले लेक्चर्स को नहीं देखा उन्हें ज़रूर देखिएगा, बहुत ही मज़ेदार लेक्चर होने जा रहा है। तो चलिए लेक्चर को बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। तो चलिए डियर स्टूडेंट्स, अब हम अंडरस्टैंड करेंगे dieckmann cyclization और condensation को। बेसिकली हमारे पास जब अल्फा ओमेगा dicarboxylic acids के एस्टर्स इंट्रामोलिकुलर क्लेसन condensation करें उसे हम बोलते हैं dieckmann condensation और cyclization. यही बात हमने यहाँ लिखी है, esters of alpha omega dicarboxylic acids undergo intramolecular Claisen condensation called Dieckmann condensation और cyclization. क्लेसन condensation क्या होती है आपने ट्वेल्थ वाले पार्ट में डिस्कस किया होगा, अदरवाइज कभी टाइम लगा तो हम इस पर डिटेल वीडियो बनाएंगे। फॉर द टाइमिंग इतनी इंफॉर्मेशन आपके लिए सफिशिएंट है। अब एग्जाम्पल समझते हैं, ऐसे बात नहीं करते। Cyclopentane can be synthesized from diethyl adipate by following sequence of reactions. यानी हमारे पास यहाँ पर एक सीक्वेंस है रिएक्शंस की, उसे समझने की कोशिश करेंगे। अब देखिए ये है हमारे पास डाई इथाइल एडिपेट। कैसे याद रखना है, कार्बन एटम याद रखने हैं, 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 10 है डाई इथाइल एडिपेट। 2 यहाँ से 3 4 5 6 7 8 9 10, यस डाई इथाइल एडिपेट। जब हम पहले इसे ट्रीट करते हैं बेस से यानी sodium ethoxy second H plus, तो हमारे पास फॉर्मेशन होती है 2 कार्ब इथोक्सी साइक्लोपेंटेनोन, जो कि उसका स्ट्रक्चर यहाँ पर बना हुआ है। उसके बाद हम क्या करते हैं कि इसकी हाइड्रोलिसिस करते हैं और यहाँ से निकल जाता है सी टू एच फाइव ओ और हमारे पास फॉर्मेशन हो जाती है 2 कार्बोक्सी साइक्लोपेंटेनोन की, यानी ये हमारे पास C H two C H two C H two C H C O H C O O की फॉर्मेशन हो जाती है। अब उसके बाद हम इसकी डीकार्बोक्सिलेशन करते हैं। डीकार्बोक्सिलेशन बोले तो रिमूवल ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड, और हमारे पास फॉर्मेशन होती है साइक्लोपेंटेनोन की। उसके बाद हम इसकी क्लीमेंसन रिडक्शन करते हैं। क्लीमेंसन रिडक्शन बोले तो reduction in presence of zinc amalgam in H C L, और हमारे पास साइक्लोपेंटेन की फॉर्मेशन हो जाती है। हम पढ़ ही क्या रहे हैं, methods of synthesis of cycloalkanes.
एक बार रिपीट कर लेते हैं कि हमारे पास जब अल्फा ओमेगा dicarboxylic acids के एस्टर क्लेसन condensation करते हैं इंट्रामोलिकुलर, उसी को हम dieckmann cyclization और condensation का नाम देते हैं। उसके बाद हमने एग्जांपल देखा कि किस तरीके से रिएक्शंस की सीक्वेंस होती है, किस तरीके से डाई इथाइल एडिपेट को पहले हम base in H plus treat करते हैं और हमारे पास टू कार्ब इथॉक्सीसाइक्लोपेंटेनोन की फॉर्मेशन होती है। देन हम यहाँ से हाइड्रोलिसिस करते हैं, हमारे पास फॉर्मेशन हो जाती है टू कार्बोक्सीसाइक्लोपेंटेनोन की। फिर हम उसकी करते हैं डीकार्बोक्सिलेशन, हमारे पास साइक्लोपेंटेनोन बनता है। देन हम क्लीमेंसन रिडक्शन करते हैं और अल्टीमेटली हमारे पास साइक्लोपेंटेन की फॉर्मेशन हो जाती है। वेरी इंपॉर्टेंट मेथड, आप इसे नोट करें। फिर हम चलते हैं next method of synthesis of cycloalkanes पर। आगे बढ़ने से पहले डियर स्टूडेंट्स, जो हमारे पास फर्स्ट स्टेप था यानी dieckmann condensation, जिसमें हमारे पास डाई इथाइल एडिपेट कन्वर्ट हो रहा था टू कार्बिथोक्सी साइक्लोपेंटेनोन में, उसकी मैकेनिज्म भी देख लीजिए, तभी आपको थोड़ी और पिक्चर क्लियर हो पाएगी। ये है हमारे पास डाई इथाइल एडिपेट। अब देखिए जो नेगेटिव पार्ट है ये यहाँ पर अटैक करता है और ये चला जाता है यहाँ पर, और हमारे पास फॉर्मेशन हो जाती है C H two C H two C double bond O, O C two H five, C H two. अब यहाँ पर ये आ गया तो सी एच नेगेटिव, साथ में हमारे पास यहाँ पर क्या है C O O C two H five. देखिए यहाँ से इसने लिया और C two H five O H निकल गया। अब हमारे पास जो ये नेगेटिव है ये अटैक करेगा यहाँ पर, ये करेगा यहाँ पर। यहाँ क्यों किया? क्योंकि यहाँ पर डेल्टा नेगेटिव चार्ज, यहाँ पर delta positive charge, negative positive वाले पर ही अटैक करेगा और ये हमारे पास रिवर्सिबल स्टेप होता है और हमारे पास फॉर्मेशन हो जाती है C H two C H two C H two C H as it is C O O C two H five. यहाँ पर ये सी के साथ जुड़ गया, C O negative double bond इधर चला गया और साथ में क्या है ओ सी टू एच फाइव। उसके बाद डियर हमारे पास ये इधर और ये इधर, ये भी हमारे पास रिवर्सिबल स्टेप होता है। यहाँ से निकल जाता है C two H five O negative और हमारे पास फॉर्मेशन हो जाती है, रिवर्सिबल है याद रखना, C H two C H two C double bond O C H two C H as it is C O O C two H five और ये बॉन्ड यहाँ दिखा दीजिए।
यानी यहाँ हमारे पास टू कार्बिथोक्सीसाइक्लोपेंटेनोन की फॉर्मेशन हो गई है। मैकेनिज्म के थ्रू भी बता दिया है, वैसे याद रख सकते हैं, वैसे रखिए, कोई भी दिक्कत नहीं है, आपको मैंने हर तरीका बता दिया है, तो आप इसे नोट करें। फिर हम चलते हैं अगले मेथड तरफ।
तो
चलिए dear students, next method of synthesis of cycloalkanes में हम पढ़ने जा रहे हैं बाय pyrolysis ऑफ कैल्शियम और barium salts of dicarboxylic acids, जिसे हम wislicenus method भी बोलते हैं। अब क्वेश्चन अराइज हो रहा होगा माइंड में कि सर पायरोलिसिस क्या होती है। बेसिकली डियर पायरोलिसिस का मतलब होता है जब हम डिकम्पोजिशन करते हैं किसी की भी हाई टेम्परेचर पर, और यहाँ पर हम पायरोलिसिस कर रहे हैं barium और calcium salts of dicarboxylic acids की। देखिए यहाँ पर हमने इसे हाई टेम्परेचर पर डिकम्पोज किया हुआ है। हमने लिया barium एडिपेट यानी barium salts of dicarboxylic acids और इसे ट्रीट किया 565 टू 575 केल्विन टेम्परेचर तक, तो हमारे पास यहाँ पर BaCO3 निकल गया और हमारे पास यहाँ पर फॉर्मेशन हो गई साइक्लोपेंटेनोन की। लिख दीजिए यहाँ पर साइक्लोपेंटेनोन। और अब अगर इसे एल्केन में कन्वर्ट करना है तो हम क्या करते हैं, क्लीमेंसन रिडक्शन कर देते हैं, यानी इसे रिड्यूस करते हैं in presence of zinc amalgam in HCl, और हमारे पास किसकी फॉर्मेशन हो जाएगी डियर, साइक्लोपेंटेन की, यानी ये एल्केन पार्ट में कन्वर्ट हो जाएगा, यानी C H two C H two C H two C H two C H two, ये हमारे पास बन गया साइक्लोपेंटेन। उसके बाद एक और एग्जांपल ले लेते हैं calcium salts of dicarboxylic acid, यानी calcium salts of dicarboxylic acid. अब इसकी डिकम्पोजिशन करते हैं, यहाँ पर BaCO3 निकला, यहाँ क्या निकलेगा, वेरी नाइस CaCO3, और हमारे पास बन जाएगा C H two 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 C double bond O. ये हमारे पास क्या बन गया, साइक्लोहेक्सेनोन। अब इसे हमें एल्केन में कन्वर्ट करना है, यानी साइक्लोहेक्सेन में, तो क्या करेंगे, इसकी क्लेमेंसन रिडक्शन कर देंगे, यानी जिंक अमलगम इन HCl, और हमारे पास कौन सी रिडक्शन, क्लीमेंसन रिडक्शन, और हमारे पास क्या बन जाएगा, C H two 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 और यहाँ पर ये एल्केन पार्ट में कन्वर्ट हो जाएगा, यानी सी एच टू। क्या बन गया? One two three four five six single bond cyclohexane. This is very useful method according to Blanc's rule की हमारे पास ये मेथड अच्छी यील्ड देता है फाइव और सिक्स मेंबर्ड रिंग्स की। क्या होता है ब्लैंक रूल, आप इसे नोट करें, फिर मैं आपको नोट बनाकर उसे लिखवाता हूं और एग्जांपल देता हूं। तो चलिए डियर स्टूडेंट्स, अब हम समझते हैं blanc's rule को। आइए पहले रीड करते हैं, फिर मैं आपको समझाता हूं। It states that dicarboxylic acids in which two carboxyl group are attached to the same carbon, that is 1,3 dicarboxylic acids, upon heating undergo decarboxylation to form monocarboxylic acids. 1,4 and 1,5 dicarboxylic acids on heating alone or upon distillation with acetic anhydride form cyclic anhydride, and 1,6 and 1,7 dicarboxylic acids on heating alone or upon distillation with acetic anhydride give cyclic ketones with loss of one carbon atom as carbon dioxide, and 1,8 and higher dicarboxylic acids remain unaffected. बहुत ही बड़ा स्टेटमेंट है, मैं आपको शॉर्ट फॉर्म में समझाता हूँ। बेसिकली ये क्या कहना चाह रहा है कि जब हम वन थ्री dicarboxylic acids को हीट करते हैं तो वो डीकार्बोक्सिलेशन होकर मोनोकार्बोक्सिलिक एसिड्स की फॉर्मेशन करते हैं। ऑन द अदर हैंड अगर हम वन फोर और वन फाइव dicarboxylic acids को हीट करें या फिर उसे डिस्टिलेशन करें विद एसिटिक एनहाइड्राइड तो हमारे पास साइक्लिक एनहाइड्राइड्स की फॉर्मेशन होती है। अगर वन सिक्स और वन सेवन dicarboxylic acids को हीट करते हैं सिर्फ या फिर उनकी डिस्टिलेशन करते हैं विद एसिटिक एनहाइड्राइड तो हमारे पास साइक्लिक कीटोन्स की फॉर्मेशन होती है, लेकिन उसमें एक कार्बन कम होता है जो कार्बन डाइऑक्साइड की फॉर्म में कम हो चुका होता है, और जो वन एट और हायर dicarboxylic acids होते हैं वो अनअफेक्टेड रहते हैं, चाहे उन्हें हीट कर लीजिए चाहे उन्हें डिस्टिल कर लीजिए in presence of acetic anhydride. आप इस स्टेटमेंट को नोट करें, फिर मैं आपको इन सब का एग्जांपल देता हूं, बिल्कुल पिक्चर क्लियर हो जाने वाली है। तो चलिए डियर स्टूडेंट्स, अब हम examples देखते हैं blanc's rule के, बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर कर देते हैं कॉन्सेप्ट को। याद क्या रखना है कि जो वन थ्री dicarboxylic acids होंगे वो हीटिंग पर क्या देंगे, मोनोकार्बोक्सिलिक एसिड, और जो one four one five dicarboxylic acid होंगे जो हीटिंग पे या distillation in presence of acetic anhydride क्या देंगे, साइक्लिक एनहाइड्राइड। इसी तरीके से जब वन सिक्स और वन सेवन होंगे वो देंगे साइक्लिक कीटोन्स, एक कार्बन कम होगा, वन एट और उससे हायर वाले अनअफेक्टेड रहेंगे। अब देखिए ये है हमारे पास मेलोनिक एसिड, कौन सा है ये इनमें से, वन टू थ्री, वन थ्री वाला, यानी ये हमारे पास हीटिंग पर क्या देगा, मोनोकार्बोक्सिलिक एसिड, यानी C S three C O H plus C O two. देखिए मोनोकार्बोक्सिलिक एसिड बन गया, क्या नाम है इसका, एसिटिक एसिड।
साथ में हमारे पास निकल गया कार्बन डाइऑक्साइड। अब इसी तरीके से देखिए, इसका नाम है हमारे पास सक्सीनिक एसिड, लिख लीजिएगा S U double C I N I C acid, succinic acid, important names हैं। अब ये कौन से वाला है, one two three four, one four क्या देगा, या तो हीट या distil with acetic anhydride, cyclic anhydride देगा। यानी हमारे पास यहाँ पर फॉर्मेशन होगी C H two C H two C O C O O, water यहाँ पर निकल जाएगा और हमारे पास ये बन गया साइक्लिक एनहाइड्राइड। कौन सा है, सक्सीनिक एसिड, तो ये हमारे पास सक्सीनिक एनहाइड्राइड। उसके बाद अब वन फाइव वाला मैं आपको होमवर्क के लिए दूंगा। उसके बाद one two three four five six, one six वाला है तो ये क्या देगा, जब हम इसे या तो क्या करेंगे, हीट करेंगे या डिस्टिल करेंगे with C S three C O Y O यानी एसिटिक एनहाइड्राइड के प्रेजेंस में, तो हमारे पास यहाँ पर किसकी फॉर्मेशन हो जाएगी, कौन से वाला है, वन सिक्स वाला, यानी साइक्लिक कीटोन्स की फॉर्मेशन होगी और हमारे पास यहाँ पर बन जाएगा C H two C H two C H two C H two C double bond O, यानी हमारे पास क्या बन गया, cyclopentanone, one two three four five cyclopentanone, और साथ में क्या निकल गया, वाटर। तो ये हमने एक एक एग्जाम्पल ले लिया है। अब बात रही वन फाइव और वन सेवन की, वो मैं आपको होमवर्क के थ्रू दे रहा हूँ, आपको उनको पढ़ना है और खुद से सोल्व करना है। बात रही वन सेवन और वन फाइव की, उसे मैं आपको होमवर्क पर छोड़ बात रही वन सेवन और वन फाइव की, उसको मैं आपको होमवर्क दे रहा हूं, आप इसे नोट करें, फिर मैं उनको भी लिख देता हूं, आप खुद से ट्राई कीजिएगा। चलिए डियर स्टूडेंट्स, आपके सामने मैंने क्वेश्चन लिख दिए हैं। यहाँ पर हैं one two three four five six seven carbon, यहाँ पर हैं one two three four five carbon. ठीक उसी तरीके से इन क्वेश्चंस को भी प्रोसीड करना है जैसे हमने आपको बताया है। आप इनके आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में देंगे। अगर आपको डाउट है कि ये सही है या नहीं, सिंपली दोनों में हमारे पास वाटर निकल जाएगा। तो it is all about today. Hopefully lectures आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल हो रहे होंगे। आप अपनी फीडबैक हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें, वहीं से हमें मोटिवेशन मिलता है आपके लिए नया नया कंटेंट लाने के लिए, और हमारे साथ जुड़े रहें। ऐसा ही कंटेंट मैं आपके लिए फ्यूचर में लाता रहूँगा। तो चलिए till next video, keep learning, keep growing.